Truecaller आपका data चोरी करता है, आपने सोचा भी नहीं होगा कैसे? And अगर आपने install नहीं किया है, तब भी. मान लो मेरे phone में 100 contacts है, मैंने Truecaller निस्टॉल किया, contacts ही permission दी and उस permission को use करके उसने मेरे सारे contacts को scrape करके database बना दिया. अब उन 100 लोगों ने अपने phone में Truecaller डाला है, इससे मतलब नहीं है. मेरे एक action से उनका नाम, mobile number, email address, सब गया. और क्योंकि एक European company है, और वहाँ के GDPR rules के अंडर उसे ये करना allowed नहीं है, इसलिए उसने अपने सारे servers को इंडिया में shift कर दिया, क्योंकि यहाँ पर data protection पर कोई law नहीं है. और इसलिए 300 million का user base है, बट contact database 5.7 billion users का है. हाँ, बट जब tax देने का time हाता है, तो वो फिर से एक European company बन जाता है, क्योंकि वहाँ tax कम लगता है. Truecaller आपके messages को read कर सकता है, और आपका एक detailed financial profile बनाता है. आपके messages के थुरू उसे ये पता है कि आपके पास कितना bank accounts है, उनमें कितना balance है, और जब balance एक limit से नीचे जाएगा, तो आपके पास आएंगे बहुत सारे loan offers. In fact, पास लाग तक का instant loan Truecaller खुद अपनी app में offer करता है. ये खुलासा किया VoiceRoy Research की report ने, और Truecaller ने काफी allegations को deny भी किया, आप खुद ही पढ़के देख लो, मैं आपको link दे देता हूँ. एक बात जरूर है, हम लोग puppets हैं, इस दुनिया में अगर कुछ बिखता है, तो वो हम ही है, over and over again.